तो हेलो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का, मेरे स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज आपका चैप्टर नंबर पाँच स्टार्ट करने जा रहे हैं मैथमेटिक्स का, जो कि आपका है लघुत्तम समापवर्तक एवं महत्तम समापवर्तक। आपको इसका शॉर्ट फॉर्म भी पता होगा, इसका शॉर्ट फॉर्म होता है लासा और मासा, आपको जैसा पता है। तो आज मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों को लासा मासा के कुछ क्वेश्चंस जो है कराए जाएंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम की दृष्टि से। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, सबसे पहले मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा और आप रेगुलर सात बजे की सुबह जो कि आपकी क्लास आती है मैथमेटिक्स की, सात बजे सुबह आपकी डेली क्लास आती है, तो आप लोग डेली सात बजे ज्वाइन कीजिएगा क्लास और एक भी क्लास आप मिस मत कीजिएगा। आज आपका पांचवा चैप्टर स्टार्ट हो चुका है, आगे का चार चैप्टर हमने पहले से पढ़ा दिया, जो कि आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी, आप जा कर के चैनल पर देख सकते हैं इसकी पूरी वीडियो। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज की वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। इसी के साथ एक जो है आपको बता दिया जाए कि आप इस वीडियो को सबसे पहले तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि आगे आप जब जाते हैं तो लाइक करना भूल जाते हैं। तो आप सबसे पहले तो इसे लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इस वीडियो से जुड़ सकें और इसका फ़ायदा ले सकें। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो के साथ आपको जो कि क्वेश्चन करा दे जाने वाले हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आपको सबसे पहले तो मैं आपको इसके कुछ इंपॉर्टेंट जो कि फार्मूला होता है वो आपको बता दिया जाए। सबसे पहले आपको फार्मूला जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो आपके सामने ये फार्मूला कुछ दिए हुए हैं, आप इसकी स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले सकते हैं, और अगर आपके पास बुक दी हुई है तो आपको सबसे बढ़िया आपको बुक से आप याद कर लीजिएगा। आपको इसमें कुछ फार्मूला याद करना बेहद ज़रूरी है, जैसा कि आपका पहला फार्मूला है मासा और लासा का अगर गुणा करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, संख्याओं का भी गुणनफल मिल जाएगा। मासा लासा का गुणन अगर कर देते हैं तो हमारा संख्याओं का गुणनफल मिल जाता है। इसी के साथ अगर हम भिन्न और भिन्न का जो है लासा ज्ञात करना हो हमें, तो भिन्न का लासा ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना होता है, अंश का तो लासा निकाल लेते हैं, लेकिन हर का मासा ज्ञात करना पड़ता है, यानी महत्तम समापवर्तक ज्ञात करना पड़ता है। और अगर वही बात करें भिन्न का मासा ज्ञात करने के लिए, तो अंश का मासा ज्ञात करेंगे और हर का क्या करेंगे, लासा ज्ञात करेंगे। तो ये आपके लिए फार्मूला, ये वाला जो है दूसरा फार्मूला, ये बेहद ज़रूरी फार्मूला है, इससे आपके कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है, बहुत ही ज़रूरी फार्मूला है। इसी के साथ आपके सामने कई फार्मूला दिया हुआ है, तो मैं आपको सब फार्मूला नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप अच्छे से इसे जो है तैयार कर लीजिएगा पूरा फार्मूला। और हम क्वेश्चन में जो भी जो हमारा क्वेश्चन होगा उसमें फार्मूले जो भी आएंगे वो हम आपको बताते चलेंगे। तो आप वीडियो पूरा आखिरी तक देखिएगा। और मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसका कमेंट आप ज़रूर किया कीजिए।
और मेरे डियर स्टूडेंट्स, आपसे बहुपद एवं गुणनखंड से एक ही क्वेश्चन पूछा गया था होमवर्क के तौर पे, और बहुत से बच्चों ने इसका आंसर एकदम करेक्ट दिया है। तो आपको इसका आंसर जो है ये आपका बी वाला आंसर एकदम से करेक्ट है। माइनस वन कामा माइनस चार आएगी इसकी वैल्यू, ए की वैल्यू जो आएगी आपकी माइनस वन आएगी और बी की वैल्यू आपकी माइनस फोर आ जाएगी। तो ये आपको ध्यान में देना था। एक क्वेश्चन मैंने आपसे एच डब्ल्यू में पूछा था, तो आपसे प्रतिदिन जो है एच डब्ल्यू में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको क्या करना है, रोज़ की जो है आपको क्वेश्चन जो भी आपसे पूछा जाए उसका आंसर आपको कमेंट में बताना। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, सरकारी कॉलेज की तलाश में आज हम चलते हैं एक फिर से सबसे पहले जो क्वेश्चन की तरफ, और इससे हम आज आपका श्री गणेश करने वाले हैं LCM और HCM चैप्टर का। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपके लिए ये क्वेश्चन जो है ये एकदम से जड़ी बूटी है, क्योंकि मेरे प्यारे स्टूडेंट आपसे इस टाइप के जो क्वेश्चन है, ये वाला जो आपके सामने दिख रहा है, इससे आपके क्वेश्चन इस चैप्टर से ज़रूर पूछे जाते हैं, और अगर पूछे जाते हैं तो इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको अगर कहीं भी ऐसा क्वेश्चन दिखेगा तो आज के बाद आपको फोड़ देना है, इस क्वेश्चन को काट देना है अपने तलवार से, क्योंकि मेरे प्यारे स्टूडेंट आपको ये क्वेश्चन इतने अच्छे तरीके से समझना है कि आपका ये क्वेश्चन एकदम से फंसे नहीं। आपको इसमें थोड़ा सा बस ध्यान देना होगा, जो कि हम यहाँ पे आइए ध्यान दे करके आपको पढ़ना है। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या दिया हुआ है। छः घंटियाँ हैं, छः घंटियाँ हैं, एक साथ दोपहर को बारह बजे बजती हैं। बारह बजे क्या है बजी थी ये छः घंटियाँ एक साथ बजी थी। यदि ये सभी दो चार छः आठ दस बारह मिनट के अंतराल पर बजती हों तो वे पुनः कितने बजे इकट्ठा बजेंगी। तो ये आपको ज्ञात करना है, उनको इकट्ठा कब बज, बजेंगी वही आपको ज्ञात करना है। मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको क्या करना है, कुछ भी ध्यान नहीं देना है। क्वेश्चन तो एक बार पढ़ लीजिएगा कि क्या कह रहा है, उसके बाद आपको बस क्या करना है, आपको ये संख्याएँ दिखनी चाहिए। क्या दिखनी चाहिए, एक तो यहाँ पे जो दी हुई है इसी के साथ में है, तो हम यहाँ पे दो लिख ले रहे हैं इसी के साथ यहाँ पे, तो आपको बस यही संख्याएँ दिखनी चाहिए कि ये संख्याएँ क्या दी हुई हैं, और एक तो यहाँ पे ये वाली संख्या दिखनी चाहिए। अब आपको क्या करना है, जो यहाँ पे संख्या दी हुई है इसका आपको निकाल लेना है, लासा ज्ञात कर लेना है। बस जो यहाँ पे संख्याएं दी हुई हैं इनका आपको लासा निकाल लेना है, और लासा निकालना आप जानते हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट कि लासा कैसे निकाला जाता है। तो दो चार छः, दो चार छः आठ दस और बारह, इनका आपको लासा निकाल लेना है। तो इनका लासा आपका क्या हो जाता है, आप अगर लासा निकालना जानते हैं तो बहुत ही बड़ी, बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं जानते हैं तो इसका लासा हम आपको निकालना बता देते हैं कि आपको इसका लासा कैसे निकालना है। तो चलिए यहाँ पे पहले तो हम लिख लेते हैं संख्या जो कि दी हुई है, दो चार छः आठ, दस और बारह, ये सभी संख्याएँ हमारी दी हुई हैं। इनका हमें निकालना है लासा। यहाँ पे सबके जो है कॉमन कॉमा लगा हुआ है। और अब इसका हम अगर लासा निकालें तो सबसे पहले इसको हम दो से करेंगे, जो है दो से यहाँ पे करेंगे इसका, तो दो एक नम दो हो जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा, दो तीन छः हो जाएगा, दो चौके आठ हो जाएगा, दो पंचे दस हो जाएगा, दो छंग बारह हो जाएगा। फिर इसे एक बार दो से कर देते हैं मल्टी जो है भाग कर देते हैं, तो दो एक नम एक यहाँ पे एक तो एक ही रह जाएगा, यहाँ पे दो एक नम दो हो जाएगा, तीन रह जाएगा, यहाँ पर भी हो जाएगा दो, और यहाँ पर हो जाएगा पाँच, और यहाँ पर हो जाएगा छः। अब आपको यहाँ पे मेरे प्यारे स्टूडेंट आपको दिखाई दे रहा होगा, क्या क्या दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपका दो तो यहाँ हो गया, फिर दो का यहाँ हो गया, फिर एक बार यहाँ हो गया, तो तीन बार तो दो आ गया, तो तीन बार दो लिख देते हैं। यहाँ पे लासा निकालना है, तो लासा में क्या किया जाता है, जितने भी होते हैं सबको ले लिया जाता है। यहाँ पे छोटू मोटू गोलू सबको यहाँ पे इकट्ठा कर लेंगे। इकट्ठा करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है आपका तीन और पाँच दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे आपका तीन और पाँच जो दिखाई दे रहा है, आप सबसे पहले एक बार क्या कर देंगे, यहाँ पे तीन से और यहाँ पे कर दिया जाएगा। तो जब तीन से कर देंगे तो हमारे पास एक हो जाएगा, यहाँ पे एक हो जाएगा, एक हो जाएगा, और यहाँ पर दो रह जाएगा, यहाँ पे पाँच हो जाएगा, यहाँ पर भी एक हो गया। तो हमारा आपको दिखाई दे रहा है फिर से एक बार यहाँ हो गया दो, दो और दो, तीन बार दो को लिख दिया गया, एक बार तीन को लिख देना है क्योंकि एक बार है तीन, और एक बार पाँच को लिख देना है क्योंकि एक बार पाँच है, तो पाँच को भी एक बार लिख देते हैं। तो आपका इसका जो है लासा क्या आ जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ त्रिक चौबीस, और चौबीस पंचे क्या हो जाता है, एक सौ बीस हो जाता है। तो आपका क्या आ गया, एक सौ बीस आ गया। क्या आ गया एक सौ बीस आपका, एक सौ बीस आ गया, इन सभी का लासा आ गया। अब ये मिनट में आया, सेकंड में आया, ये आपको ध्यान देना है कि ये किसमें, किस जो है मात्रक में आया हुआ है। तो 120 आ गया है, लेकिन आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे मिनट दिया हुआ है इसके साथ, तो आपका 120 क्या आ गया, मिनट आ गया, लासा आ गया। क्या आ गया, इनका लासा आ गया इन सभी संख्याओं का। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, चूंकि यहाँ पे घंटे में दी हुई है 12 बजे, अब 12 बजे का मतलब क्या होता है, 12 बजे का मतलब होता है घंटा में। तो 120 को आपको घंटे में बदलने के लिए क्या करना होगा, 60 से कर देना होगा भाग, तो क्या आ जाएगा आपका, दो घंटा आ जाएगा। अब आपको पता है जब दो घंटा आपका आ गया है तो आपका अब क्या हो जाएगा, दो घंटा इसका लासा आ गया, और यही दो घंटा आपको क्या करना है, 12 बजे में कर देना है ऐड, यानी कि आपको जोड़ देना है 12 बजे में, कि आपका 12 बजे में ये जुड़ जाएगा, ठीक है। तो 12 बजे में आपको कैसे जोड़ देना है ये भी आपको ध्यान देना है। आप 12 बजे में जोड़ेंगे, अगर इसे आपको 2 बजे जो इसका लासा आया है, बस आपको इसका लासा निकाल लेना है और इसमें जोड़ देना है। लेकिन आपको ध्यान देना है घंटा और मिनट का, घंटे मिनट सेकंड, इसमें यही सब ध्यान देने योग्य बातें होती हैं।
तो जब आप बारह बजे में दो जोड़ देंगे तो आपका क्या हो गया, इधर तो बारह बज रहे हैं और इसमें दो और जोड़ देंगे तो आपको पता है बारह के बाद कितना बजता है, एक बजता है, और एक के बाद क्या बजता है, दो बज जाता है। इसका मतलब क्या होता है आपका, यहाँ पे बारह और दो चौदह नहीं लिखेंगे, चौदह चूँकि आंसर में भी नहीं दिया हुआ है तो चौदह यहाँ पे नहीं होगा। बारह के बाद क्या आता है, बारह के बाद एक आता है, फिर दो आता है। जैसा कि आपको घड़ी का भी इसमें ज्ञान होना ज़रूरी है कि घड़ी में क्या होता है। ये यहाँ पे बारह हो जाता है, फिर एक, फिर दो, फिर तीन, जैसे दिखा होता है ना, उसी प्रकार से आपको सब कुछ यहाँ पे देखना है। तो बारह फिर एक फिर दो, तो क्या आ जाएगा, दो घंटे बाद हमारी फिर से बजेंगी, तो बारह के बाद कितने बजे बजेंगी, दो बजे फिर से एक साथ में घंटियाँ बजेंगी। तो ठीक है, दो बजे आपका आंसर एकदम से करेक्ट हो जाएगा। तो मेरे पास स्टूडेंट आपका आंसर नंबर ए वाला जो कि दिया है एकदम से करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, जो कि आपका करेक्ट आंसर होगा। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको अगर ऐसा सवाल अभी देखने को मिलेगा तो आपको अब उम्मीद है हमको कि आप इस क्वेश्चंस को जो है एकदम से फोड़ देंगे, आप देखते ही इन क्वेश्चंस को लगा देंगे। तो ये आपको बस इसमें सिंप्लीफाई बस इसी को करना है कि इसका पहले आपको पूरे का निकाल लेना है लासा, और लासा निकालने के बाद इसमें जो भी लासा आता है उसको घंटे में बदल देंगे। अगर यहाँ पे मिनट दिया होता तो हमारा मिनट में बदल देते, यहाँ पे सेकंड रहता तो सेकंड को आपको मिनट में बदल देना था। जो भी आपको है मात्रा का आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो आपका आंसर आ गया ये। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आप देख पा रहे हैं आप कि हमारा यहाँ पे मासा ज्ञात करना है। अब भिन्न का मासा है, आपको यहाँ पे ये बात ध्यान देनी है मेरे प्यारे स्टूडेंट। अभी हमने आपको एक फार्मूला भी बताया था कि भिन्न का मासा आपको कैसे निकालना है। तो भिन्न के मासा का एकदम से सिंपल सा फार्मूला होता है। जब भिन्न के मासा आएंगे तो आपको क्या करना होगा, अंश का निकाल लेना होगा। क्या निकाल लेना होगा, अंश का आपको कर देना है मासा निकाल देना है, अंश का मासा, और हर का क्या निकालना है, हर का आपको निकालना है लासा बटे में, ठीक है, हर का लासा। तो ये आपका फार्मूला होता है मेरे प्यारे स्टूडेंट, ठीक है। तो आपको अगर कभी भी भिन्न का मासा देखने को मिल रहा है कि भिन्न का मासा ज्ञात कीजिए, तो आपको अंश का तो मासा निकाल देना है और हर का लासा यानी लघुत्तम समापवर्तक निकालना है। आप, आपको लासा और मासा भी ज्ञात होगा। अभी हमने लासा तो बता दिया, अब मासा कैसे ज्ञात करते हैं। मासा में जो भी आपका सभी, जैसे हमारे पास यहाँ पे मान लेते हैं ए वाला पॉइंट मान लेते हैं, एक पॉइंट दिया हुआ है ए, ए में दिया हुआ है दो तीन चार, और मान लिया बी दिया हुआ तो बी में भी दिया हुआ है दो एक तीन। तो अब आपको यहाँ पे मासा ज्ञात करने के लिए क्या करना होगा, मासा ज्ञात करने के लिए जो दोनों में होगा, यहाँ पे दो दोनों में है और तीन दोनों में, तो इन दोनों को लिया जाएगा तो मासा हो जाएगा, यानी दो गुणे तीन, ये हमारा क्या हो जाएगा, मासा हो जाएगा। लेकिन अगर यहीं पे हमें लासा ज्ञात करना होता तो दो तो हो ही जाता, तीन हो जाता, लेकिन जो बच रहा है हमारा चार बच रहा है तो चार भी हमारा जुड़ जाता है, इसी के साथ गुणे में हो जाता है, तो ये हमारा लासा हो जाता। तो आपको मासा और लासा अब यहाँ पे याद जो है ज्ञात हो गया होगा कि कैसे निकालना है। तो आपको पहले तो निकालना है ऊपर वाले का मासा, यानी चार पाँच और नौ का मासा ज्ञात करना है, चार पाँच नौ का मासा ज्ञात करना है। क्या हो जाता है हमारे चार पाँच नौ का मासा, तो चार पाँच नौ में आप देख पा रहे हैं ना ही चार मैच कर रहा है, ना ही पाँच और ना ही नौ, यानी किसी को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो दो गुणे दो हो जाएगा, यहाँ पे पाँच हो जाएगा, यहाँ पे तीन गुणे तीन हो जाएगा। लेकिन आपको पता है किसी में भी मिल नहीं रहा है, एकदम से सेम नहीं है कुछ भी वैल्यू, तो आपकी इसकी लासा क्या हो जाएगी, आप इसमें सब एक चीज़ एक कर सकते हैं, एक गुणे एक कर सकते हैं, तो आपका इसका लासा मासा क्या हो जाएगा, मासा हो जाएगा एक, क्योंकि कुछ नहीं मिल रहा था तो आपका मासा हो जाएगा एक। अब आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे तीन दिया है, यहाँ पे ऊपर सात दिया है, तो ये तो दोनों पहले से ही कैंसिल हो गए। अब इन्हीं दोनों में से आपको ज्ञात करना है कि मासा आपका क्या होगा इसका जो है इस भिन्न का। तो इन दोनों में से कोई एक आंसर आपका सही होगा ए या सी में से। तो आइए देखते हैं। अब आपको नीचे का आपको पता है लासा निकाल देते हैं, तो लासा कैसे निकालते हैं आपको भी हमने बता दिया। तो सात और पैंतीस और इक्कीस का आपका लासा निकालना है, तो आपको कैसे निकालना है, पहले तो आपको काट देना है, पाँच से काट देना है तो सात हो जाएगा, यहाँ पे सात हो जाएगा, यहाँ पे इक्कीस हो जाएगा। अब आपको तीन से काट देना है, तो पहले यहाँ से तीन से आप पहले से भी काट सकते थे, लेकिन हम यहाँ पे आपको शॉर्ट ट्रिक से बता रहे हैं, तो जो भी आपको अच्छा लगे कर सकते हैं। तो यहाँ पे सात हो जाएगा, फिर यहाँ पे सात से कर देंगे तो एक एक हो जाएगा। तो हमारा लासा क्या हो जाएगा, इनका इनका तीनों का गुणा हो जाएगा, और इनका तीनों का गुणा क्या होता है एक सौ पाँच हो जाएगा, क्योंकि सात त्रिक इक्कीस और इक्कीस पंचे एक सौ पाँच हो जाता है। तो नीचे क्या आ गया, एक सौ पाँच आ गया, ऊपर क्या था एक था, तो ये आपका टोटल कितना आंसर हो गया एक बटा एक सौ पाँच, जो कि सी वाला आंसर है, आपका एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको अब अगर भिन्न का मासा ज्ञात करने को आ जाए तो आपको अब भिन्न का मासा आपका नहीं फंसेगा, आप एकदम से फोड़ के आएंगे क्वेश्चन को, तो ये उम्मीद है हमको। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपके साथ एक और क्वेश्चन के साथ चलते हैं, आप बढ़ते हैं आगे। तो आपको ये भी क्वेश्चन ध्यान से देखना है। इसमें आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे वह छोटी से छोटी संख्या क्या होगी जिसको बारह, चौबीस, छत्तीस व पैंतालीस से अलग अलग भाग देने पर प्रत्येक दशा में छः से बचता है। मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको मैं बता दूं, ये आपका क्वेश्चन एकदम से फार्मूला बेस पे है। एकदम से अगर आपको फार्मूला पता है तो आपका ये क्वेश्चन एकदम से लगा हुआ रखा हुआ है। अब फार्मूला कौन सा लगेगा वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको फार्मूला दिखाने वाला हूँ। आपको यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मैंने आपको इसीलिए बता दिया कि इस फार्मूले को आपको ध्यान से देखना है, क्योंकि अगर आपको फार्मूला पता होगा तभी आपको दिखाई पड़ेगा, आपका सवाल अच्छे से लग पाएगा। इसमें आपको दो फार्मूले मिल जाते हैं इसी प्रकार से, एक तो छोटी से छोटी संख्या के लिए और एक बड़ी से बड़ी संख्या के लिए। लेकिन आपका क्वेश्चन क्या पूछा गया, छोटी से छोटी संख्या। तो छोटी से छोटी संख्या के लिए यहाँ पे देख पा रहे हैं जिसे यक्स वाई जेड से विभाजित करने पर शेषफल प्राप्त होता है। तो उसी प्रकार से सेम का आपका क्वेश्चन है। तो इसमें आपको क्या करना होता है, फार्मूला आपका मेन जो होता है क्या होता है, वो होता है कि अभीष्ट संख्या निकालने के लिए एक्स वाई जेड का फार्मूला का लासा निकाल देना होता है। एक्स वाई जेड का आपका लासा ज्ञात हो जाएगा और उसमें जो के दिया हुआ है यानी के जो शेषफल दिया हुआ है उसे जोड़ देंगे। बस आपको यही इतना करना होता है। तो चलिए क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं एक बार फिर से।
तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको वहाँ पे मैं बता दूँ, वहाँ पे केवल तीन ही दिया था यक्स वाई जेड, लेकिन यहाँ पे जो भी आपके सामने आ जाएगा यक्स वाई जेड और ए बी सी डी कुछ भी आ जाता है, जितने भी आ जाएंगे उन सबका आपको लासा ज्ञात करके जो शेष आ रहा होगा उसे आपको जोड़ देना है। किस, लेकिन आपको बात ध्यान देनी है कि छोटी से छोटी संख्या के लिए ये भी आपका फार्मूला का जो भी है ये नियम लागू होगा, लेकिन अगर आपका बड़ी से बड़ी संख्या पूछा जाएगा तो उसका फार्मूला आपका दूसरा होता है। तो अब हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले तो इनका आपको निकाल लेना है लासा, जैसा कि मैंने आपको लासा भी निकालना पहले भी बता दिया है और एक बार फिर से मैं आपको लासा निकालना बता देता हूँ। इसका लासा निकालने के लिए आप क्या करें, सबसे पहले आपको यहाँ पे देखिए इसे और ईजी बना सकते हैं।
बारह।
तो ईजी बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, इससे पहले ऐसे लिख लेंगे, फिर आपको क्या करना होगा, इसका जो है सबसे पहले तीन से कर देंगे अगर तो तीन चौक बारह हो जाएगा, तीनों अट्ठे चौबीस हो जाएगा और बारह तीन छत्तीस हो जाता है और यहाँ पे पैंतालीस का पंद्रह हो जाता है। फिर से अगर आप इसे तीन से करें तो यहाँ पे चार ऐसे ही रह जाएगा, आठ ऐसे रह जाएगा और यहाँ पे चार हो जाएगा, यहाँ पे पाँच हो जाएगा। अब आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे चार से कर सकते हैं तो चार से करेंगे यहाँ पे एक हो जाएगा, यहाँ पर दो हो जाएगा, यहाँ पर एक हो जाएगा और यहाँ पर पाँच ऐसे ही रह जाएगा। तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है तीन और तीन का गुणा हो गया, फिर चार से हो गया, फिर यहाँ पे हमारा दो बच जाएगा तो चार का इसमें दो से गुणा हो जाएगा, फिर हमारे पास पाँच बच रहा है तो पाँच से भी गुणा हो जाएगा, यानी कि हमारा टोटल क्या आ जाएगा, तीन गुणे तीन और गुणे में चार आ जाएगा, गुणे में दो आ जाएगा और गुणे में पाँच आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, तीन त्रिका नौ चौक छत्तीस हो जाएगा और पाँच दूनी दस हो जाएगा, यानी छत्तीस और गुणे दस। इसका मतलब क्या हुआ, हमारा टोटल जो लासा निकल के आया कितना आ गया, तीन सौ साठ निकल के आ गया लासा हमारा। अब आपको पता है कि लासा में क्या जोड़ देते हैं, जो भी आपका शेषफल होता है उसे जोड़ दिया जाता है। तो तीन सौ साठ में अगर हम छः जोड़ देते हैं, प्लस कर देते हैं, तो हमारा आ जाता है तीन सौ छाछठ, जो कि हमारा आंसर हो जाता है। तो ये आपका एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। एकदम फार्मूला बेस पे था, बस आपको थोड़ा लासा निकालना आना चाहिए, तो आपका ए वाला आंसर एकदम से आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको ये वाला क्वेश्चन भी आसानी से समझ में आ गया होगा। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ने के साथ साथ मैं आपको बता दूं, इसका जो है ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं जल्दी से आपको एक और क्वेश्चन बता देता हूं जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। और आपको मैं बता दूं, इसका क्वेश्चन का आपको आंसर ज़रूर कमेंट में हमें बताना मेरे प्यारे स्टूडेंट। और आंसर आप जैसे ही बताते हैं तो मैं आपका आंसर देखता हूं तो मुझे और खुशी होती है कि हमारे स्टूडेंट जो है हमारे साथ में पढ़ रहे हैं। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको अगले क्वेश्चन की ओर ले चलते हैं और आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है इसका मासा ज्ञात करना है क्वेश्चन का, और जो कि आपका क्वेश्चन पूछा गया है पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम 2010 में। यहाँ पे दो व्यंजक दिया हुआ है, एक्स एक्स की पावर चार प्लस तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार और यहाँ पे एक्स पावर चार माइनस चार एक्स स्क्वायर प्लस तीन। इसका दोनों का आपका क्या करना है, इसके दोनों को आपको जो है इसका मासा निकालना है। अब आपको पता है मैंने अभी ए और बी आपको ए और बी का एग्जाम्पल देके बताया था मासा ज्ञात करने के लिए। मासा में जो दोनों में होगा वही आपका मासा हो जाएगा। और लासा क्या होता है, जितने होते हैं उनको तो लिया जाता है और जो नहीं होते हैं दोनों में उनको भी साथ में ले लिया जाता है, तो वो लासा हो जाता है। तो मासा के लिए जो दोनों में हमें मिल जाएगा वही हम यहाँ पे लेंगे, ठीक है। तो ये आपका मासा हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इन दोनों व्यंजकों को सबसे पहले तो सॉल्व करना होगा, यानी सिंप्लीफाई करना होगा। अब व्यंजन व्यंजक को आपको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या करना होगा, व्यंजक को सिंप्लीफाई करने के लिए आपको पता है यहाँ पे जो तीन एक्स स्क्वायर है इसे आपको पहले एक तो जो है यहाँ पे बांटना होगा, इसे आपको कैसे गुणनखंड के रूप में।
गुणनखंड के रूप में कैसे बांटेंगे, x की पावर चार दिया है, अगर हम इसे देखें तीन एक्स स्क्वायर को, तीन एक्स स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, चार एक्स स्क्वायर और माइनस में एक्स स्क्वायर अगर कर दें तो हमारा तीन एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब हमने यहाँ पे चार एक्स स्क्वायर क्यों किया, इसे हमने दो एक्स स्क्वायर और प्लस में एक्स स्क्वायर क्यों नहीं किया, तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है मेरे प्यारे स्टूडेंट, अगर हम इसे इस प्रकार से करते हैं तो हमारा यहाँ पे जो चार एक्स स्क्वायर है वो हमारा यहाँ पे चार में आ जाएगा प्लस में, और यहाँ पर चार दिया है तो इसीलिए हमने यहाँ पे चार कर दिया, ठीक है। तो आपको ये बातें ध्यान देनी है, इसे बनाने में थोड़ा आपको दिमाग भी अपना लगाना होगा। तो इस प्रकार से आपको क्या यहाँ पे मिल जाएगा, एक्स की पावर चार प्लस चार एक्स स्क्वायर और माइनस में एक्स स्क्वायर और माइनस चार। अब आप यहाँ पे अभी देखेंगे, हम अगर यहाँ से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास यहाँ पर बच जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में चार, और यहाँ पर अगर हम माइनस वन कॉमन ले लेते हैं तो एक्स स्क्वायर प्लस में चार हमारा यहाँ पर भी बच जाएगा, ठीक है मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपको ये समझ में आ रहा होगा। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, अब आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसमें दोनों में जो है यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस चार क्या हो जाएगा, हमारा कॉमन हो जाएगा, और एक ब्रैकेट में हमें मिल जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन और एक ब्रैकेट में हमें मिल जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में चार। तो ये हमारा क्या हो गया, पहले वाले व्यंजक का हमारा निकल के आ गया। ये आपको नोट डाउन कर लेना है। आपको एक काम करना है, कॉपी और पेन के साथ में ही बैठना है, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं स्क्रीन पर लिखता हूँ तो बार बार इसे जो है हटाना पड़ता है, क्योंकि स्क्रीन पर लिखने के बाद हटाना पड़ रहा है। तो इसलिए आपको ये अगर कॉपी में रख के लिख के रखते हैं तो आपको आसानी होगी समझने में, ठीक है। तो अभी इसे हम हटा रहे हैं, एक्स स्क्वायर माइनस वन और एक्स स्क्वायर प्लस चार एक ब्रैकेट में मिल गया। अब अगर हम इसे सॉल्व करें तो इसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है तीन दिया हुआ है, तो आप इसे हमें तीन के रूप में बदलना होगा। तो तीन के रूप में हम कैसे बदल सकते हैं, माइनस चार एक्स स्क्वायर को क्या कर सकते हैं, माइनस में थ्री एक्स स्क्वायर कर सकते हैं और माइनस में एक्स स्क्वायर कर सकते हैं। तो ये हमारा माइनस चार एक्स स्क्वायर को बदल दिया गया। तो आइए देखते हैं क्या हो जाएगा इसका। इसका हो जाएगा एक्स की पावर चार माइनस तीन एक्स स्क्वायर और माइनस में एक्स स्क्वायर और प्लस में तीन हो जाएगा। अब यहाँ पे हम एक्स स्क्वायर यहाँ पे कॉमन लेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री हो जाएगा और यहाँ पे माइनस वन कॉमन ले लेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री हो जाएगा। तो हमारे पास यहाँ पर क्या मिल गया, एक्स स्क्वायर माइनस वन मिल गया और यहाँ पर x square minus three मिल, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री मिल गया। तो ये हमारा दो समीकरण जो है यहाँ पे मिल चुके हैं। तो हम इसे लिख लेते हैं एक जो है एक साइड में। यहाँ पे ए वाली जो वैल्यू हमारी पहली व्यंजक जो दिया होता प्रथम व्यंजक, उसका क्या आया value, x square minus one और एक्स स्क्वायर प्लस फोर आ गया, ठीक है। और दूसरा वाला व्यंजक का क्या आया, एक्स स्क्वायर माइनस वन और एक्स स्क्वायर माइनस थ्री। तो हमारा ये दोनों व्यंजक का आ गया, ठीक है। ये दोनों व्यंजक का हमारा आ गया था क्या, गुणनखंड आ गया। अब हमें ज्ञात का करना है, मासा ज्ञात करना है। जैसा कि आपको पता है कि मासा ज्ञात करने के लिए दोनों व्यंजकों में, में क्या होना चाहिए, दोनों व्यंजक में जो वैल्यू समान होगी उसी को हम केवल चूज करेंगे, यानी उसी को हम पुट करेंगे। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है एक्स स्क्वायर माइनस वन और यहाँ भी है एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो हमारी वैल्यू यहाँ पे क्या आएगी, एक्स स्क्वायर माइनस वन। अब आपको पता है मासा में केवल जो वैल्यू समान होती है उसी को लिया जाता है, जो कि यहाँ पे एक्स की पावर चार और एक्स की पावर दो प्लस चार और एक्स की पावर दो माइनस तीन, ये दोनों जो है बराबर नहीं है, तो इसलिए इनको नहीं लेंगे। अगर यहीं पे मासा पूछा जाता तो एक्स स्क्वायर माइनस वन तो लिया ही जाता, इसी के साथ साथ इन दोनों को भी यहाँ पे ले लिया जाता, तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाता, लासा हो जाता। लेकिन हमसे पूछा क्या गया, मासा पूछा गया, तो इसलिए हम मासा के लिए केवल और केवल यही वैल्यू लेंगे जो कि दोनों में समान होगी और दोनों में उपलब्ध होगी। ठीक है, तो इस प्रकार से आपका एक्स स्क्वायर माइनस वन क्या हो जाएगा, इसका आपका आंसर हो जाएगा। तो आज की इस क्वेश्चन के साथ में इस सेशन को जो है एंड करते हैं और आपको अगला जो है लेक्चर सात बजे सुबह रोज़ मिल जाता है, तो आपको अगला लेक्चर भी सुबह सात बजे मिल जाएगा अगले दिन। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा, इसका आंसर जो है आपका ये हो जाएगा। और चैनल को अगर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके रखते हैं तो जैसे ही कोई वीडियो आपके लिए डाली जाती है तो आपको वहाँ पे नोटिफिकेशन भी मिल जाती है। ठीक है, तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है सारे अच्छे से समझ में आ गए होंगे। इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, जिससे सभी फ्रेंड्स आपके देख सकें, अच्छे से पढ़ सकें और आपकी जो है पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, चैनल पे बने रहिएगा, चैनल पे प्यारे प्यारे कमेंट्स कर दिया कीजिए, लाइक कर दिया कीजिए, जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया उसका कमेंट जो है आपको आंसर जरूर करना है। ठीक है, तो ठीक है, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। मेरे प्यारे स्टूडेंट, हंसते रहिए, खुश रहिए और हमेशा पढ़ते रहिए। धन्यवाद।